हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त विजय और आज के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी सकुशल होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने प्रमोशन इंटरव्यू की तैयारी बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। अभी हमारे बहुत सारे साथियों का इंटरव्यू हो रहा है और इसी कड़ी में एक साथी ने कुछ सवाल साझा किए हैं, तो आज की वीडियो में उन सवालों पे चर्चा करेंगे। ये सवाल जो इंटरव्यू में पूछे गए वो स्केल वन टू टू के प्रमोशन में पूछे गए। कुल 10 से 12 मिनट के इंटरव्यू में साथी से पाँच सवाल पूछे गए। तो आज हम बताने वाले हैं कि क्या-क्या सवाल उन साथी से पूछे गए। पहला सवाल उनसे पूछा गया कि अगर आपको शाखा प्रबंधक के रूप में अगर पदस्थ कर दिया जाए तो आप उस ब्रांच की व्यवसाय बढ़ाने के लिए क्या-क्या स्टेप उठाएंगे। कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आपकी पदस्थापना जो है एज ए ब्रांच मैनेजर कर दी जाए तो आप पहला काम क्या करेंगे और बिजनेस डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या कदम उठाएंगे, क्या आपकी रणनीति रहेगी, इसके बारे में सवाल पूछा गया। दूसरा सवाल पूछा गया कि आपने अभी तक सी ए आई आई बी क्यों नहीं किया, क्योंकि साथी ने 2017 में जे ए आई बी किया था लेकिन सी ए आई आई बी नहीं किया था, तो उनसे ये सवाल पूछा गया। और अगला सवाल पूछा गया उनसे, ए ओ डी का मतलब क्या होता है, एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेट का मतलब क्या होता है, एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेट का मतलब क्या होता है, ये पूछा गया। और चौथा सवाल उनसे पूछा गया, जो एग्रीकल्चर टर्म लोन होते हैं उनके फाइनेंसिंग करते समय एक कौन सा रेशियो महत्वपूर्ण होता है जिसको देखने की ज़रूरत होती है, उसके आधार पर सैंक्शन जो है निर्धारित किए जाते हैं कि एग्रीकल्चर टर्म लोन को जो कैलकुलेशन करते समय, उनका प्रोसेस करते समय वो कौन सा एक रेशियो है जिस पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है, ये सवाल पूछा गया। और अब पांचवा सवाल पूछा गया कि वर्तमान में आप क्या-क्या काम देखते हैं। तो ये पांच सवाल पूछे गए। तो उस साथी ने तो बड़े ही आत्मविश्वास के साथ इन प्रश्नों का जवाब दिया। तो हो सकता है कि ऐसे सवाल आपसे भी पूछे जाएं, इसीलिए मैंने ये सवाल आपसे साझा किया। तो आप लोग सरल तरीके से ऐसे सवाल को तैयार कर लीजिए, अगर आपसे पूछा जाए तो आप उनको बता सकें। इन सवालों में से अगर आपको किसी का उत्तर ठीक तरीके से नहीं बन रहा है तो आप comment करके मुझे बता दीजिए, तो मैं उसका जो है नेक्स्ट वीडियो में उसका जवाब भी बता दूंगा। वैसे इन सवालों के सारे जवाब मेरे जो इंटरव्यू के वीडियो हैं उनमें आपको मिल जाएंगे, तो आप जो Interview Skills के जितने वीडियो हमने डाला है उनमें से देख लीजिएगा। फिर भी मैं एक सवाल का उत्तर इस वीडियो के माध्यम से देना चाहूँगा कि आपने 2017 में जे आई बी किया है और सी आई बी अभी तक क्यों नहीं किया। दरअसल मैनेजमेंट है या इंटरव्यू लेने वाले ये चाहते हैं कि बैंकिंग इंडस्ट्री में काम करने वाले जो भी ऑफिसर्स हैं, स्टाफ हैं, वो हमेशा अपडेटेड रहें, नॉलेज अपडेट रहे, क्योंकि बैंकिंग इंडस्ट्री जो है बहुत ही चैलेंजिंग इंडस्ट्री है और चेंजिंग इंडस्ट्री है, बहुत ही बदलाव होते रहते हैं। आर्थिक स्थिरता को और मजबूत बनाने के लिए और देश की विकासधारा को और आगे बढ़ाने के लिए उसमें बड़े बदलाव किए जाते रहते हैं। इसलिए वो अपडेशन के लिए बिल्कुल चाहते हैं कि जो स्टाफ हैं वो आगे बढ़ रहा है, वो अपडेट रहे। और दूसरी बड़ी बात कि जब जे आई बी और सी आई बी दोनों में ही आर्थिक तरीके से जो है उसमें लाभ मिलता है, और इंक्रीमेंट मिलते हैं, तो इसके लिए जागरूकता कितनी है स्टाफ में ये देखना चाहते हैं। तो जब ऐसे सवाल आपसे पूछे जाएं तो आप उनका बड़ी विनम्रता से उत्तर दे सकते हैं। जी हाँ सर, कहीं ना कहीं अपनी चूक की वजह से मैं सीआईबी के एग्ज़ाम में भाग नहीं ले पाया और मैं इसके लाभ के बारे में पूरी तरह से अवगत हूँ और मैं इसकी गंभीरता को भी समझता हूँ और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आने वाले सीआईबी के एग्ज़ाम में भाग लूँगा और मैं उत्तीर्ण करूँगा। जब आप इस तरह से स्वीकार करते हैं, चूँकि आप ही अपने गलती को स्वीकार करते हैं तो इंटरव्यूअर को आप प्रभावित कर पाते हैं और आपका जो उत्तर होता है वो संतोषजनक होता है। कहीं ना कहीं ये हमारी चूक होती है कि हम तय समय में ये कोर्स जो है नहीं कर पाते हैं, इसको स्वीकार करने में भी कोई हर्ज नहीं है। तो इस तरह से आप जवाब देंगे तो आपका इंटरव्यू अच्छा जाएगा और आप सफल हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में जितने सारे सवालों पर चर्चा की है, अगर इन सवालों के उत्तर में आपको कहीं कठिनाई हो रही है तो कमेंट सेक्शन में आप उस सवाल को लिख दीजिए, तो मैं अगले वीडियो में उसका उत्तर भी आपको बिंदुवार तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। आप लोगों का प्रमोशन इंटरव्यू बहुत अच्छे से जाएगा। आपकी सकुशलता और सफलता की कामना करते हुए आपसे विदा लेते हैं। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार, thank you so much.